क्या आपने कभी सोचा है कि Options Trading में कौन पैसा बनाता है, Option Buyer या Option Seller? Option Buyer कब पैसा बनाता है और Option Seller कब पैसा बनाता है? बात करेंगे आज इस वीडियो में। नमस्कार दोस्तों, मैं सागर कुमार आपका स्वागत करता हूं सेंसिबल के इस Option Learning Series में, जहां हम सीख रहे हैं Options को एकदम बेसिक से एक एडवांस लेवल तक। और मेरा विश्वास है कि इस ऑप्शन सीरीज़ को पूरी तरह देखने समझने के बाद आप Options को एक प्रोफेशनल की नज़र से देख पाएंगे और ट्रेड कर पाएंगे। परंतु आगे बढ़ने से पहले अगर आपको हमारा ये प्रयास पसंद आ रहा है तो इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, इससे हमें और बेहतर काम करने का प्रोत्साहन मिलता है। और हाँ, आगे भी इस सीरीज़ के कई वीडियोज़ आने वाले हैं, तो आप सेंसिबल के चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये वीडियो इस सीरीज़ का आठवां भाग है और ऑप्शन की एक डिटेल और बेहतर अंडरस्टैंडिंग के लिए मेरा आपसे अनुरोध है कि आप इस सीरीज़ को शुरुआत से देखें। तो पिछले कुछ वीडियोस में हमने देखा था उन फैक्टर्स को जो ऑप्शन प्राइस पर प्रभाव डालते हैं, stock price, strike price, time और Volatility. इस वीडियो में हम Option Buyer और Option Seller के प्रॉफिट और लॉस को कंपेयर करेंगे एक खास सिचुएशन के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। एग्जाम्पल के लिए एक सिचुएशन लेते हैं। निफ्टी सत्रह हज़ार पर है, कल बजट डे है और सिचुएशन को सिंपल बनाने के लिए हम ये भी अज्यूम कर लेते हैं कि कल एक्सपायरी भी है। तो हम ये जानते हैं कि मार्केट बजट डे वाले दिन बड़ा मोमेंट करता है, अब चाहे वो अप हो चाहे डाउन हो। आपके पास एक बहुत बड़ा पोर्टफोलियो है और आपको ये डर लग रहा है कि कहीं निफ्टी नीचे गिर गया तो आपको बहुत बड़ा लॉस हो जाएगा। आप अपने पोर्टफोलियो को लॉस से बचाना चाहते हैं तो आप कुछ पुट Options खरीदना चाह रहे हैं। तो आप मेरे पास आते हैं और मुझसे सत्रह हज़ार के वीकली पुट Options की मांग करते हैं। अब क्योंकि कल बजट डे है तो मैं आपसे दो सौ पचास रुपये चार्ज करता हूँ। चलिए अब आगे देखते हैं अलग-अलग सिचुएशंस को और उनका हमारे पोजीशंस पर क्या असर पड़ेगा इसको। इस टेबल को गौर से देखिए। यहाँ पर एक बात तो समझ में आती है कि आप तभी पैसा बनाएंगे जब निफ्टी सोलह हज़ार सात सौ पचास के लेवल से नीचे जाएगा। हमें और क्या पता चलता है इस टेबल से? पहला, प्रीमियम। बायर प्रीमियम पे करता है, वहीं सेलर को प्रीमियम मिलता है। दूसरा, प्रोटेक्शन। बायर को प्रोटेक्शन मिल रहा है इंश्योरेंस की तरह और वो इस प्रोटेक्शन के लिए प्रीमियम पे करता है। वहीं दूसरी तरफ सेलर प्रोटेक्शन देता है इंश्योरेंस कंपनी की तरह और इसके लिए उसे मिलता है प्रीमियम।
तीसरा, प्रॉफिट और लॉस। Option Buyer बहुत पैसा बना सकता है अगर वो सही साबित होता है तो, और खोने के लिए उसके पास से सिर्फ प्रीमियम जा सकता है। वहीं दूसरी तरफ Option Seller केवल लिमिटेड प्रॉफिट ही बनाता है जो कि है उसका प्रीमियम, पर उसे लॉस बहुत ज़्यादा हो सकता है। चौथा, प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट यानी प्रॉफिट होने की संभावना। यहाँ इस टेबल में आप साफ-साफ देख पा रहे होंगे कि 9 में से 7 सिनेरियोज में सेलर प्रॉफिट बना रहा है। ये इसलिए कि Option Buyer को प्रॉफिट बनाने के लिए प्रीमियम को भी रिकवर करना पड़ता है। दूसरे शब्दों में कहूं तो Option Seller के पैसा बनाने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। इसे कहते हैं प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट यानी पीओपी। आप अपनी स्ट्रैटेजी के लिए पीओपी स्ट्रैटेजी बिल्डर में यहाँ इस तरह से देख सकते हैं। चलिए पीओपी यानी प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट को एक बेहतर एग्जाम्पल से समझा जाए। निफ्टी 17,000 पर है। एक Option Buyer 17,500 का मंथली Call Option दो सौ रुपये में सेलर से खरीद लेता है। बायर को पैसा बनाने के लिए पहले निफ्टी को 17,500 पर जाना पड़ेगा क्योंकि वो स्ट्राइक प्राइस है, और उसके बाद 200 पॉइंट और ऊपर जाना पड़ेगा क्योंकि उसने प्रीमियम दिया है वो रिकवर करने के लिए। तो निफ्टी को कुल मिला के 700 पॉइंट का मोमेंट देना पड़ेगा जो कि होता है अराउंड 4%। वहीं दूसरी तरफ सेलर पैसा बनाएगा अगर निफ्टी 17,700 के नीचे रहता है तो, यानी उसे केवल ये देखना है कि वो बहुत ज़्यादा गलत साबित ना हो। वहीं बायर को पैसा बनाने के लिए बहुत ज़्यादा सही साबित होना पड़ेगा, 4% से ज़्यादा सही, और वो भी एक्सपायरी से पहले। एक और बात, अगर मार्केट यहीं पे खड़ा रहता है तो भी सेलर पैसा बनाएगा। पांचवा, मार्जिन। एफएनओ में यानी फ्यूचर एंड Options में एक्सचेंज एक्स्ट्रा पैसा ट्रेड की शुरुआत में ही ले लेता है। ये इसलिए कि अगर आपको लॉस होता है तो उसकी रिकवरी इस पैसे से हो सके। इसे मार्जिन मनी कहा जाता है। बायर के केस में लॉस लिमिटेड है, यानी केवल प्रीमियम ही उसका मैक्सिमम लॉस है, तो बायर को किसी भी तरह के मार्जिन देने की ज़रूरत नहीं पड़ती। वहीं दूसरी तरफ सेलर का लॉस चूंकि अनलिमिटेड है और प्रीमियम से कई गुना ज़्यादा भी हो सकता है, तो उसे बहुत ज़्यादा मार्जिन अपफ्रंट पहले से मार्केट को देना पड़ता है। जब हम इसे रिकॉर्ड कर रहे हैं तब निफ्टी के ऑप्शन को सेल करने के लिए सेलर को 1 लाख का मार्जिन देना पड़ता है, जिसमें सेलर को 5000 प्रीमियम मिलता है। अब चलिए मैं यहाँ पर आपको एक ट्रिक बताता हूँ जिससे आप अपना मार्जिन बहुत कम कर सकते हैं। सिंपल है, अगर रिस्क कम होगा तो मार्जिन भी कम होगा। तो अगर आपने एक ऑप्शन सेल किया है तो उसके अगेंस्ट एक सस्ता ऑप्शन खरीद लीजिए, तो आपका रिस्क और मार्जिन दोनों कम हो जाएंगे। तो अगर मान लीजिए आपने Call Option सेल किया है तो एक हायर कॉल खरीद लीजिए, वहीं अगर आपने एक पुट ऑप्शन सेल किया है तो एक लोअर पुट खरीद लीजिए।
इस तरह की स्ट्रैटेजीज को स्प्रेड्स कहा जाता है। आप इसे स्ट्रैटेजी बिल्डर में देख सकते हैं। स्प्रेड्स आपको रेडीमेड स्ट्रैटेजी सेक्शन में मिलेंगे। स्ट्रैटेजी को सेलेक्ट करिए, अपनी मनपसंद स्ट्राइक को एडजस्ट करिए और तैयार है स्प्रेड स्ट्रैटेजी ट्रेड होने के लिए। एग्जाम्पल के लिए अगर मैं इस स्ट्रैटेजी में से ऑप्शन बाय का ट्रेड हटा देता हूं तो मार्जिन आप देखेंगे बहुत ज़्यादा है और लॉस भी मेरा अनलिमिटेड है। वहीं अगर मैं ऑप्शन बाय लेग को मेरी स्ट्रैटेजी में ऐड कर लेता हूं तो मेरा मार्जिन भी बहुत कम हो जाता है और मेरा लॉस भी लिमिटेड हो जाता है। नंबर सिक्स, आखिरी पॉइंट, ये Option Buyer और ये Option Sellers होते कौन हैं? तो आमतौर पर Option Sellers बड़े इंस्टीट्यूट्स जैसे कि बैंक्स, हेज फंड्स होते हैं और Option Buyer होता है रिटेल निवेशक। तो दोस्तों, इस वीडियो के लिए इतना ही और मुझे आशा है कि आप यहाँ समझ पाए होंगे कि एक लंबे समय के लिए ऑप्शन बाइंग में पैसा बनाना थोड़ा सा मुश्किल है। तो वीडियो को ख़त्म करने से पहले हमेशा की तरह एक सवाल, अगर एक Option Seller 18,000 के ऑप्शन को बेच रहा है 200 रुपये के प्रीमियम के लिए, तो उसका ब्रेक इवन क्या होगा? कमेंट्स में अपना आंसर बताइए और हाँ, अगर आपका जवाब सही होता है तो मैं आपका नाम फीचर करूंगा अगले वीडियो में। तब तक के लिए अगर आपको हमारा ये प्रयास पसंद आ रहा है तो इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, सेंसिबल के चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमेशा की तरह जो मैं आपसे कहता हूँ, we wish you safe and happy trading with Sensibull. Bye bye.